Hello students, welcome back to our channel. Start करते हैं अपनी सुपर फाइव सीरीज से, जिसमें हमारा आज है Part-04 फ्रॉम चैप्टर 1, जिसमें हम आगे के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। 5 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन देखते हैं अपने आज के सेशन का। Which of the following is a redox reaction? अब हमारे पास ना हम क्वेश्चंस देख रहे हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, चार रिएक्शंस हमारे पास गिवन है, हमें क्या बताना है कि कौन सी रिएक्शन हमारी रिडॉक्स रिएक्शन है। यहाँ पे अगर आपको मालूम होता है कि रिडॉक्स रिएक्शन क्या होता है, है ना, रिडॉक्स रिएक्शन के बारे में अगर हमें पता करना है तो हमें क्या पता होता है कि व्हाट आर रिडॉक्स रिएक्शंस। तो इसके लिए हम क्या देखते हैं, जिन रिएक्शंस में ऑक्सीडेशन क्या होती है, रिडॉक्स रिएक्शंस, जिस रिएक्शंस में ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन क्या हो जाती है साइमल्टेनियसली, एक साथ, मतलब एक ही रिएक्शन में आपको ऑक्सीडेशन साथ ही आपको रिडक्शन देखने को मिलता है, that are known as the redox reactions, है ना, यही होती है, ये डेफिनेशन है हमारी। Simultaneously is the most important term over here. क्या होता है यहाँ पे कि हमें देखना पड़ेगा कि ऑक्सीडेशन हो रहा है, ठीक बात है, रिडक्शन हो रहा है, बढ़िया बात है, पर दोनों साथ में होनी चाहिए, तब हम क्या बोल के आते हैं that these reactions are called redox reactions, है ना। अब देखते हैं अपनी पूरी लिस्ट। अब यहाँ पे क्या है, calcium carbonate gives calcium oxide plus CO2। Calcium carbonate क्या कर रहा है यहाँ पे, डीकम्पोज कर रहा है और दो प्रोडक्ट्स बना रहा है। ये किसका एग्जाम्पल है हमारा, फेमस एग्जाम्पल है हमारा थर्मल डिकम्पोजिशन का, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल सेकंड वाला हमारा क्या है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है। और इन रिएक्शंस में आपको ना दोनों चीजें साथ में देखने को नहीं मिलने वाली, इधर आपको ऑक्सीडेशन मिलेगा या रिडक्शन मिलेगा, आप उसको चेक कर सकते हैं, ठीक है। Then we have this reaction calcium oxide plus HCl giving calcium chloride along with water. अब इस रिएक्शन में एक बार अच्छे से देखेंगे तो क्या पता लगेगा, कैल्शियम यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ था, आरएचएस में क्या बन गया, कैल्शियम क्लोराइड। क्या दिख रहा है हमें यहाँ पे, रिडक्शन होता हुआ नजर आ रहा है। वेराज यहाँ पे क्या हुआ, दूसरी तरफ हमारे पास HCl से क्या बन रहा है, वाटर, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, जिसको हमने क्या बोला, ऑक्सीडेशन रिएक्शन। तो मैंने देखा कि थर्ड रिएक्शन में ना दोनों चीजें हमें एक साथ देखने को मिल रही हैं, तो ये रिएक्शन कौन सी हो जाएगी हमारी, रिडॉक्स रिएक्शन का एग्जाम्पल हो जाएगी। देखते हैं अपना fourth part, again it is very very famous example for neutralisation reaction, जिसमें क्या होता है, एसिड और बेस। क्या लिया है हमने यहाँ पे, बेस लिया है, HCl क्या है हमारा, एसिड है, फॉर्म करेगा salt along with water. Such reactions are called neutralization reactions. तो आंसर हो जाएगा हमारा part C, that will be the correct option for this first question. Okay, तो हमने अच्छे से देखा और ये सारे ना बहुत ज्यादा फेमस एग्जांपल्स हमारे टाइप्स ऑफ रिएक्शंस के, तो इनमें से थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ओके, देखते हैं अपना next question. Calcium oxide reacts vigorously with water. React कर रहा है कैल्शियम ऑक्साइड किसके साथ, वाटर के साथ। विगरस रिएक्शन है। यहाँ से हमें ये पढ़ते ही हमें क्या समझ में आ गया कि ये रिएक्शन ना एक्सोथर्मिक है। विगरसली रिएक्ट कर रहा है मतलब बहुत सारी, बहुत सारी यहाँ पे क्या होगी, हीट रिलीज होगी, और अगर बहुत सारी हीट रिलीज होगी तो ये क्या हो जाएगा, एक्सोथर्मिक का एग्जाम्पल हो जाएगा, है ना। पहली बात तो हमारी यही हो गई कि ये रिएक्शन हमारी एक्सोथर्मिक है, ठीक है। ये मुझे कहाँ से पता चला, ये मुझे पहली लाइन पढ़ते ही पता चल गया विगरस से, ठीक है। अब बात करते हैं इसके प्रोडक्ट की, है ना। कैल्शियम ऑक्साइड में हमने क्या करा, पानी डाला है, क्या बन जाएगा यहाँ पे, कैल्शियम का हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम का हाइड्रोक्साइड बन जाएगा यहाँ पे। यहाँ हमारे पास कैल्शियम ऑक्साइड था, यहाँ हमारे पास कैल्शियम ऑक्साइड बन जाएगा, जिसको हम क्या बोलते हैं, this is also called slaked lime, this is called slaked lime. Okay, अब देख लेते हैं अपने ऑप्शंस, हमें क्या बताना है यहाँ पे, इनकरेक्ट ऑप्शन। अपना ध्यान रखना, आप जल्दबाजी में एक्साइटेड होगे ना, फटाफट क्या करोगे, एक्सोथर्मिक ठीक ठीक आंसर्स मार्क कर दोगे। आपको क्या बताना है यहाँ पे, इनकरेक्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो it is a endothermic reaction, endothermic नहीं है इसलिए ये आंसर है, ओके, क्योंकि हमें क्या बताना है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट। आंसर क्या है हमारा, एक्सोथर्मिक। एक्सोथर्मिक क्या है, बिल्कुल ठीक बात है, this is true statement and this is false statement, ऐसे करके लिखना है और हमें फॉल्स स्टेटमेंट को आंसर ठीक मार्क करना है। ओके, सेकंड ऑप्शन देखते हैं, स्लेक्ड लाइम इज प्रोड्यूस्ड। तो क्या बन रहा है यहाँ पे, स्लेक्ड लाइम बन रहा है, बिल्कुल ये हमारी ठीक बात है, इसको हमें मार्क नहीं करना है आंसर में। Quick lime is produced, quick lime तो ये खुद ही था, तो this is again false statement. Then हमारे पास क्या है last, it is a combination reaction. देखो यहाँ पे ए प्लस बी क्या बना रहा है, C product. This is a type of combination reaction, again this is true. तो हमारी करेक्ट स्टेटमेंट क्या थी यहाँ पे, करेक्ट स्टेटमेंट थी हमारी सेकंड, फोर्थ एंड फिफ्थ। पूछा क्या है हमसे, हमसे पूछा है इसने इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताओ, तो हम क्या मार्क करेंगे, फर्स्ट एंड थर्ड। ऐसे क्वेश्चंस भी आपसे ना पूछ लेगा। आंसर होगा यहाँ पे सी ऑप्शन। आप एक्साइटेड होके ये नहीं देखोगे कि उसने आपसे इनकरेक्ट ऑप्शन पूछा था, अब करेक्ट में क्या मार्क कर दोगे, सेकंड, फोर्थ और फिफ्थ। हमें तो पूरा क्वेश्चन आता था, बोर्ड में आया था क्वेश्चन, और आप क्या करोगे, गलत करके आ जाओगे। अच्छे से पढ़ लेना, identify the incorrect statements. Okay, clear हो गया क्वेश्चन।
चलिए देखते हैं अपना next question, when copper turnings. Next question की बात करते हैं। हमने क्या लिया, कॉपर टर्निंग्स लिए और हमने ऐड करी है अपने सिल्वर नाइट्रेट के सोल्यूशन में, तो क्या होता है, blue coloured solution is formed after some time, it is because. देखो कॉपर टर्निंग्स हमने ली है, किसमें डाली है हमने, AgNO3, सिल्वर नाइट्रेट में हमने डाल दिया है क्या, कॉपर टर्निंग्स, ठीक है। कॉपर को हमने क्या करा, रिएक्शन करा रहे हैं सिल्वर नाइट्रेट के साथ। देखो ये क्या है, सिल्वर का कॉम्प्लेक्स है, सिल्वर का सॉल्ट है। कॉपर क्या होता है, मोर रिएक्टिव देन सिल्वर, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाएगी, क्योंकि कॉपर क्या होता है, मोर रिएक्टिव देन सिल्वर, तो उसको डिस्प्लेस कर देगा उसके सॉल्ट सोल्यूशन से, forming its own salt of copper nitrate, है ना। और ये हमारा क्या आएगा, ये हमारा ब्लू ब्लू कलर का कॉम्प्लेक्स हमारा फॉर्म हो जाएगा। ओके, अब क्या होगा, एजी बाहर रह गया, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, कॉपर आया, एजी को क्या कर दिया, बाहर कर दिया, तो हमने एजी को बाहर लिख दिया। अब ये क्यों हो रहा है, ये किस लिए हो रहा है, ये रिएक्शन में डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है ये। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, कॉपर था जीरो स्टेट में, क्या हो गया, कॉपर के साथ ऑक्सीजन आ गई, दैट इज कॉपर का ऑक्सीडेशन हो गया। यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं तो यहाँ पे क्या आती है, कॉपर टू प्लस। तो बेसिकली कॉपर अकेला था, पर जब भी कोई कॉम्प्लेक्स बन जाता है तो उस पर ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज हो जाती है। यहाँ पे there is increase in oxidation state. यहाँ पे अगर आप देखेंगे एल एच एस में तो यहाँ पे कोई स्टेट नहीं है, जीरो। यहाँ पे निकालेंगे तो copper two plus, there is a increase in oxidation state, तो क्या हो जाता है यहाँ पे, ऑक्सीडेशन ऑफ कॉपर, ठीक है। Oxidizes silver from the solution forms a blue coloured complex, copper is oxidise to blue colour क्यों आता है, क्योंकि कॉपर क्या हो जाता है, कॉपर से कॉपर टू प्लस फॉर्म कर लेता है। अगर ये कॉपर टू प्लस फॉर्म नहीं करेगा तो इसका सॉल्ट सोल्यूशन भी यहाँ पे नहीं बनेगा। करेक्ट ऑप्शन हमारा हो जाएगा option number C option. Okay, बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की, combustion is a dash process. अब आपने सुना होगा कंबशन प्रोसेस, ठीक है। कंबशन रिएक्शंस क्या होती है, whenever we are heating up, हमने क्या लिया, कार्बन या उसके डेरिवेटिव्स, और हमने उसका क्या करा, बर्न कर दिया in the presence of air. ये होती है हमारी एयर, है ना। अब हमने इसको बर्न कर दिया, ये हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शंस होती है। यहाँ पे क्या बनता है, CO2 बनता है along with heat, along with light. This this reaction और these reactions with the carbon derivatives. अगर मैं यहाँ पे क्या ले लूं, अगर मैं यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड ले लूं या मैं यहाँ पे अल्कोहल्स भी ले लूं, साथ में ऑक्सीजन करा दूं, सारी रिएक्शंस क्या होती हैं हमारी, सारी रिएक्शंस किसके अंदर आती हैं? कंबशन रिएक्शंस के अंदर ये सारी रिएक्शंस हमारी आ जाती हैं, ठीक है। सारी रिएक्शंस क्या क्या प्रोडक्ट्स बनेंगे यहाँ पे, इसके डेरिवेटिव्स लेंगे तो CO2 plus water plus heat. For example अगर हमने क्या ले लिया C two H five O H, carbon का ही डेरिवेटिव है, है ना, हमने इसे हीट अप किया ऑक्सीजन में, प्रोडक्ट बन जाएगा हमारा CO2 plus water plus heat plus light. Okay, ये रिएक्शंस होती है हमारी combustion reactions. Highly exothermic process है, बहुत सारी क्या होती है, हीट रिलीज होती है, हीट रिलीज होती है, हर जगह हमारी हीट रिलीज होती ही होती है। तो these reactions comes under the category of exothermic. सोचना ही नहीं है यहाँ पे, तो एक्सोथर्मिक होती है सारी कंबशन रिएक्शन। सब में क्या होता है, हीट रिलीज होती है भर भर के। ओके, हीट के बिना तो ये मतलब कंबशन रिएक्शंस में always there is a release of heat and light. Okay, बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फाइव की। देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोलता है, पढ़ लेंगे एक बार। आइडेंटिफाई दी सब्सटेंस, क्वेश्चन में क्या है, आइडेंटिफाई करना है हमें substance that is oxidised and the substance that is reduced. अब ना ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारा, किसका, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन का। हमसे पूछता है ऑक्सीडाइज क्या हुआ है बताओ, रिड्यूस क्या हुआ है बताओ। ऐसे क्वेश्चंस में आपको पहले पूरी केमिकल इक्वेशन अपने तरफ लिख लेनी है अलग से, है ना। एच टू से क्या बन रहा है, कॉपर एंड वाटर। खुद अपना आंसर मार्क कर लो, फिर क्वेश्चन में पढ़ो उसने क्या पूछा है और बहुत आराम से ऑप्शंस मार्क करो। कॉपर ऑक्साइड था, क्या बन गया कॉपर, तो ये क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। इसका मतलब copper oxide is being reduced. किसमें रिड्यूस हो रहा है, कॉपर में फॉर्म हो रहा है। तो कॉपर ऑक्साइड क्या बन रहा है, copper. This is a reduction reaction. Okay, अब देखते हैं नेक्स्ट रिएक्शन हमारी यहाँ पे एच टू था, एच टू से क्या बन गया, पानी, पानी बन गया। ऑक्सीडेशन ये हमारी रिएक्शन है। ऑक्सीडाइज कौन हुआ, एच टू हमारा ऑक्सीडाइज हुआ है यहाँ पे, है ना। अब उसने क्या पूछा, पहले पहले उसने पूछा है ऑक्सीडाइज बताओ, ऑक्सीडाइज कौन हुआ है, एच टू, तो एच टू वाला ऑप्शन ये रहा। फिर उसने पूछा identify substance that is reduced, reduce क्या हुआ है हमारा, कॉपर ऑक्साइड। तो आपको ये ऑप्शन नहीं मार्क करना है, आपको बी ऑप्शन क्या मार्क करना है, करेक्ट ऑप्शन मार्क करना है। ऑक्सीडाइज पूछा है और रिड्यूस पूछा है। एच टू क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज किसमें, वाटर में, एच टू का ऑक्सीडेशन, कॉपर ऑक्साइड का रिडक्शन इनटू कॉपर, तो कॉपर ऑक्साइड हो रहा है हमारा reduced. Option B will be the correct option. Okay, so this this was the five questions जो हमने पूरे सेग्रीगेट करे, most important questions from chapter one, और हम हर पार्ट में ऐसे ही अच्छे क्वेश्चंस लेकर आएँगे सो that आप लोगों को भी मजा आए इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। And I hope you will stay tuned with our channel and I will see you in the next video. Thank you so much.